तो National fertilizers limited में काफ़ी सारी वैकेंसीज निकली है और ये नोटिफिकेशन आज ही जारी किया गया है। आप देख सकते हैं 20 अक्टूबर 2021 को एडवर्टाइजमेंट नंबर है तीन बटा दो हज़ार इक्कीस। तो जैसा कि मैंने आपको बताया काफ़ी सारी वैकेंसीज है, तो आप इस वीडियो को पूरा देखना, सभी प्रकार की जानकारी आपको दी जाएगी। आपको आवेदन कैसे करने हैं? ऑनलाइन आपको आवेदन करने हैं non executive worker level positions के लिए। तो आपको मैं वैकेंसीज दिखा देता हूं। पानीपत में कितनी वैकेंसीज निकली है, कौन कौन सी पोस्ट के लिए निकली है। Junior engineering assistant grade two production के लिए तेईस हजार से छप्पन हजार पांच सौ बेसिक पे है, काफी अच्छा बेसिक पे है, तो आप समझ सकते हैं कितनी आपकी सैलरी बन जाएगी। नंबर ऑफ वैकेंसीज है चालीस, कैटेगरी वाइज आप डिवीजन देख लीजिए, जनरल की है उन्नीस, एससी की है सात, आगे आप पढ़ लीजिए। नेक्स्ट पोस्ट है junior engineering assistant grade two instrumentation department में, पे स्केल जो बेसिक है सेम है और वैकेंसीज कितनी है टोटल तीन, जनरल की है तीन। उसके बाद है junior engineering assistant grade two electrical department में बेसिक पे सेम है, पांच वैकेंसीज है। उसके बाद है अटेंडेंट ग्रेड वन इलेक्ट्रिकल इक्कीस पाँच सौ से बावन हजार आपकी बेसिक पे रहेगी, टोटल वैकेंसीज है नौ। उसके बाद है लोको अटेंडेंट ग्रेड थर्ड इक्कीस पाँच सौ से बावन हजार आपकी जो है बेसिक पे रहेगी। उसके बाद है भटिंडा यूनिट के लिए junior engineering assistant grade two production छब्बीस वैकेंसीज। उसके बाद है इंस्ट्रूमेंटेशन डिपार्टमेंट में छः, इलेक्ट्रिकल में एक, लोको अटेंडेंट ग्रेड टू एक, ग्रेड थर्ड छः vacancies, attendant grade one mechanical fitter तीन वैकेंसीज, इसी प्रकार से इलेक्ट्रिकल में है छः वैकेंसीज। उसके बाद है Vijaipur Unit के लिए जेई असिस्टेंट ग्रेड टू की है इक्कीस vacancies, JE assistant grade two instrumentation में है छः, इलेक्ट्रिकल में है एक। उसके बाद है लोको अटेंडेंट की तीन, ग्रेड थर्ड वाले की है आठ, MECHANICAL फिटर की है चौदह और इलेक्ट्रिकल अटेंडेंट ग्रेड वन की है चार। उसके बाद है मार्केटिंग डिवीजन में मार्केटिंग रिप्रेजेंटेटिव की चौबीस हजार से सड़सठ हजार आपकी बेसिक पे है, पंद्रह टोटल वैकेंसीज हैं। अब बात करते हैं कट ऑफ डेट की, तो तीस सितंबर दो हज़ार इक्कीस को आपकी एज मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन पूरी होनी चाहिए, तभी आप अप्लाई कर पाएंगे। तो junior engineering assistant grade two production की है मिनिमम आयु अठारह, मैक्सिमम है थर्टी। रेगुलर बीएससी मांगा है with physics chemistry mathematics with fifty percent marks in aggregate और जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस, बाकी के लिए पैंतालीस परसेंट। अगर ये नहीं है तो रेगुलर तीन साल का डिप्लोमा केमिकल इंजीनियरिंग में पचास परसेंट मार्क्स के साथ और एससी एसटी पीडब्ल्यू बीडी के लिए पैंतालीस प्रतिशत। उसके बाद है JE assistant grade two instrumentation, age limit same है, रेगुलर तीन साल का डिप्लोमा मांगा है इंस्ट्रूमेंटेशन में, बाकी आप आगे पढ़ लीजिए। JE assistant grade two electrical, age limit same है, रेगुलर तीन साल का डिप्लोमा मांगा है पचास परसेंट मार्क्स के साथ। अटेंडेंट ग्रेड वन इलेक्ट्रिकल और मैट्रिक प्लस रेगुलर आईटीआई मांगा है इलेक्ट्रीशियन 50% मार्क्स के साथ, attendant grade 1 mechanical fitter, matric plus regular ITI fitter with 50% marks, loco attendant grade third, matriculation या फिर एसएससी एलसी एसएससी का पासिंग होनी चाहिए आपके पास, plus full time ITI in mechanical diesel trade में 50% मार्क्स के साथ होना चाहिए। और भी नीचे दिया गया है, अगर ऊपर वाली नहीं है तो मैट्रिकुलेशन भी चलेगा, एसएससी एल एसएसएलसी एसएससी का भी पासिंग अगर है तो वो भी चलेगा। उसके बाद है loco attendant grade 2, full time 3 साल का डिप्लोमा MECHANICAL इंजीनियरिंग में 50% मार्क्स के साथ, जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए, बाकी के लिए 45%। मार्केटिंग रिप्रेजेंटेटिव के लिए रेगुलर बीएससी मांगी है एग्रीकल्चर में 50% मार्क्स के साथ। अब बात करते हैं फीस की, जो कि नॉन रिफंडेबल रहेगी। मार्केटिंग रिप्रेजेंटेटिव की सभी के लिए है दो सौ रुपये प्लस एप्लीकेबल बैंक चार्जेस जो भी लगते हैं जब आप ऑनलाइन पेमेंट करेंगे। आवेदन कैसे करने हैं आपको? ऑनलाइन आवेदन करने हैं 21 अक्टूबर से 10 नवंबर 2021 तक www.nationalfertilizers.com पर जाकर। तो सिलेक्शन प्रोसीजर में एक इंपॉर्टेंट बात कही है, candidates would be required to score minimum 50% marks, that is 75 और more marks out of 150 in online test, and all such candidates would be empanelled unit category wise in order of merit. तो आपको 50% मार्क्स लेने अनिवार्य हैं जितने भी मार्क्स का आपका टेस्ट होगा, यानी कि 150 में से 75 आपके मार्क्स जरूर आने चाहिए। तो मैंने आपको इंपॉर्टेंट डेट्स बता ही दी थी कि कट ऑफ डेट क्या है, एलिजिबिलिटी की 30 सितंबर, आवेदन 21 अक्टूबर से, लास्ट डेट है 10 नवंबर। तो ये थी वैकेंसीज National fertilizers limited में। अगर आप एलिजिबल हैं, इच्छुक हैं तो जरूर अप्लाई करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, इससे हमें बहुत ज़्यादा प्रोत्साहन मिलता है।